आज हम चैप्टर 8 के आईएमपी क्वेश्चंस देखते हैं। मैं इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ चार यूनिवर्सिटी के बारे में ही पढ़ाऊंगा, नालंदा, वल्लभी, वाराणसी और तक्षशिला। बट जो इनको पूछने का तरीका है बोर्ड का, वो अलग हो जाता है। बहुत ही ट्रिकी टाइप से पूछती है बोर्ड आपको यूनिवर्सिटी के क्वेश्चंस। यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, identifying from the given picture the ancient university of India, explain in brief. यहाँ पे लिखा हुआ है कि नीचे एक पिक्चर दी गई है, उस पिक्चर को पहचानो कि वो कौन सी यूनिवर्सिटी है। आपके टेक्स्ट बुक को जब आप खोलोगे तो उसके अंदर एक ही पिक्चर दी गई है जो है नालंदा यूनिवर्सिटी की। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको समझ जाना है कि नालंदा यूनिवर्सिटी के बारे में पूछा गया है। अब यहाँ पे एक लाइन मैंने ये लिखी हुई है, आपको अगर लिखना हो तो लिखना वरना मत लिखना, बट यहाँ पे मैंने क्यों लिखा है वो मैं पढ़ता हूँ फिर बताता हूँ। The ancient Nalanda University was situated at Bhatgaon village of Patna district in Bihar. इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा मुझे अभी तक पता नहीं चला है, बट अभी कॉन्सेप्ट को समझो कि बिहार के पटना के अंदर एक गांव है, उसके अंदर कौन सी यूनिवर्सिटी है ये अगर आपको पूछ ले बोर्ड तो, तो आपको याद रखना है कि बिहार के पटना के भटगांव विलेज के अंदर नालंदा यूनिवर्सिटी है। बोर्ड इसके ऊपर से भी आपको सवाल बना के पूछ सकती है, इसीलिए ये लाइन मैंने यहाँ पे लिखी है। अब आंसर में क्या लिखना है उसके ऊपर फोकस करते हैं। Nalanda give more importance to Buddhist and Jainism. जो नालंदा यूनिवर्सिटी थी उसके अंदर बुद्धिस्ट और जैन धर्म की पढ़ाई करवाई जाती थी ज्यादातर, ऐसा मान के चलते हैं। Mahavir Swami had performed 14 Chaturmas in Nalanda. अभी के लिए आप इतना समझो कि महावीर स्वामी एक बहुत बड़े गुरु थे, वो नालंदा के अंदर 14 चतुर्मास बिताए थे। उन्होंने नालंदा के अंदर 14 चतुर्मास बिताया था। अब चतुर्मास का मतलब होता है 4 मंथ। तो कितने चतुर्मास बिताए थे महावीर स्वामी ने नालंदा के अंदर? 14 चतुर्मास। ज्यादा डीप में मत जाओ, अभी जितना समझा रहा हूं उतना समझो, आपका आंसर बनाते रहो और मार्क्स लाते रहो। The university had the best education as well as book. Nalanda university का एजुकेशन या फिर उनकी बुक बेस्ट थी दुनिया में। Kumar Gupta build a monastery religious house here. Monastery का मतलब होता है कि जहां पे साधु संत भक्त लोग रहते हैं उस जगह को हम बोलेंगे मॉनेस्ट्री। तो नालंदा के अंदर मॉनेस्ट्री किसने बनवाया था? कुमार गुप्ता ने। याद रखना, यहां से भी सवाल पूछ लिया जाएगा कि कुमार गुप्ता ने जिस यूनिवर्सिटी के अंदर मॉनेस्ट्री बनाया था वो कौन सी यूनिवर्सिटी है, तो आपको याद रखना है नालंदा यूनिवर्सिटी। मैं आपको ये जो आंसर से क्वेश्चन बना रहा हूं ना, इस चैप्टर में बोर्ड आपको इसी तरीके से सवाल पूछ लेती है। ये जो आंसर है वो याद करना आसान है, बट क्वेश्चन के अंदर फंसा देगी बोर्ड आपको, इसीलिए मैं आपको रिमाइंड करवाते जा रहा हूं।
Special monasteries were built as dwelling dwelling here. बहुत सारी स्पेशल मोनेस्ट्री बनाई गई थी ताकि भक्त, साधु, संत सारे लोग यहाँ पे रह सके। Student from all over India and other country came to Nalanda to study. पढ़ने के लिए इंडिया से या इंडिया के बाहर से स्टूडेंट यहाँ पे आते थे। It has seven huge assembly hall, सात बड़े बड़े असेंबली हॉल थे। Nalanda had 300 rooms for delivering lectures. Lecture देने के लिए, पढ़ाई करने के लिए टोटल 300 क्लास या रूम थे नालंदा के अंदर। It had one of the best library in the world. दुनिया की बेस्ट लाइब्रेरियों में से एक लाइब्रेरी नालंदा यूनिवर्सिटी की भी थी। The library area was known as Dharmakunj. Library area को क्या बोला जाता था? Dharmakunj. Many villages were donated to university so that it could survive. आसपास के जो गाँव वाले थे यहाँ पे डोनेशन देते थे, उसी डोनेशन के सो से, खानों से, कपड़ों से ये यूनिवर्सिटी चलती थी। The great Chinese traveller Hiuen Tsang visit this university. याद रखना, great Chinese traveller Hiuen Tsang, board आपको पूछ लेगी कि the great Chinese traveller Hiuen Tsang visited कौन सी यूनिवर्सिटी, तो आपको याद रखना होगा Nalanda university. He had taken 657 book from here to China. 657 books Nalanda से वो चाइना लेकर गए थे। तो याद रखना Chinese traveller Hiuen Tsang Nalanda university में विजिट किए थे। इसके ऊपर से अगर आपको बोर्ड सवाल पूछेगी तो बोलना मुझे पता है। तो यहाँ पे आपका नालंदा यूनिवर्सिटी का पूरा कॉन्सेप्ट हो गया पूरा। अब यहाँ पे आपको तक्षशिला यूनिवर्सिटी के बारे में पढ़ना है। यहाँ पे आपको मैं क्वेश्चन दिखाता हूँ किस किस तरीके से बोर्ड पूछ रही है। अब यहाँ पे इतना बड़ा आंसर देख के डरना मत, मैं आपको बताता हूँ ये सारी चीजें क्यों लिखा है मैंने। अब यहाँ पे क्वेश्चन पे फोकस करो, give information about Takshashila university. ये इजी तरीके से आपको पूछ लिया। अब कैसे और पूछेगी उस पर ध्यान दो। Write detail information about that university where Chandragupta Maurya and his mentor Chanakya Kautilya book education. बोलो ये कितना अजीब सा क्वेश्चन आपको लग रहा होगा कि इसका आंसर क्या होगा। आगे जब आंसर पढ़ाऊँगा तब आपको बताऊँगा। यहाँ पे देखो, Chanakya the writer of Arthashastra and the mentor of Chandragupta Maurya also studied here. इस लाइन से ये क्वेश्चन बनाई गई है कि जो चाणक्य थे, चंद्रगुप्त मौर्य के मेंटर थे, उन्होंने भी तक्षशिला यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की थी। इस आंसर के ऊपर से यहाँ पे क्वेश्चन बनाया गया है। इसीलिए नालंदा यूनिवर्सिटी के अंदर मैं आंसर से कैसे क्वेश्चन बनेंगे उसके ऊपर आपको फोकस करवा रहा था। यहाँ से आपको आंसर मेन लिखना है, आपके लिए ये इजी पॉइंट्स होंगे।
Takshashila was the capital of the kingdom of Gandhara. Gandhara साम्राज्य का कैपिटल था Takshashila. Takshashila was located in Rawalpindi in present day in Pakistan. आज के टाइम पे पाकिस्तान के रावलपिंडी के अंदर हमको तक्षशिला देखने को मिलेगी। Takshashila imparted education in 64 subject. Total 64 subjects के अंदर यहाँ पे पढ़ाई होती थी। The subject including teaching of Vedas के बारे में पढ़ाया जाता था, मिलिट्री साइंस के बारे में पढ़ाया जाता था, आर्चरी के बारे में पढ़ाया जाता था, ग्रामर, फिलोसॉफी, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोलॉजी, ये सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर पढ़ाई तक्षशिला के अंदर होती थी। Most of the student stay in the ashram to practice with the gurus. आजकल जो आपने हॉस्टल का सिस्टम देखा है ना, वही सिस्टम की बात की जा रही है कि बहुत सारे बच्चे आश्रम यानी यूनिवर्सिटी के अंदर ही रहते थे और वहीं पढ़ते थे। आजकल जैसे हम लोग हॉस्टल में जाते हैं, वहीं रहते हैं, वहीं पढ़ते हैं, तो तक्षशिला जैसी यूनिवर्सिटी से ही हमने वो कॉन्सेप्ट कॉपी किया है। According to a belief, this university name after the king Taksha, son of Lord Ram brother. मतलब जो भरत थे ना, उनके बेटे के नाम पे इस यूनिवर्सिटी का नाम तक्षशिला रखा गया है। The teacher student ratio was one ratio twenty, मतलब एक टीचर ट्वेंटी स्टूडेंट को पढ़ाता था, तो आप समझ सकते हो कि कितना ध्यान देते होंगे टीचर बच्चों के ऊपर। Takshashila was best for higher education. Higher education के लिए बेस्ट थी Takshashila. The student had the freedom to select subjects of their choice. Student के पास फ्रीडम होती थी कि वो अपने मन से कोई भी सब्जेक्ट को सिलेक्ट करके पढ़ाई कर सकते हैं। Many kings were studied here, easy line है। अब यहाँ पे देखो, Jivaka the follower of Lord Buddha had studied Ayurveda at Takshashila. याद रखना, जीवक एक इंसान, महान इंसान होंगे, वो कौन थे? लॉर्ड बुद्धा के फॉलोअर थे, उन्होंने तक्षशिला से आयुर्वेदा की पढ़ाई की है। याद रखना, क्योंकि इनके नाम पे भी तक्षशिला का क्वेश्चन बन जाएगा, तो ये नाम खाली याद रखना, लिखो नहीं लिखो चल जाएगा, बट नाम इसीलिए याद रखना है क्योंकि इस नाम से क्वेश्चन बन गया तो। चाणक्य द राइटर, ये वाला तो आपको पता चल गया। Moreover, student from distance places like Varanasi, Rajgriha, Mithila and Ujjain used to visit Takshashila in large number to study. देखो, आपको ना ये आंसर लिखना नहीं है, बट मैं आपको इसके अंदर से क्या समझाना चाहता हूँ कि वाराणसी, राजगृह, मिथिला और उज्जैन से कौन, उज्जैन से लोग पढ़ने आते थे, तो वो यूनिवर्सिटी कौन सी थी? तक्षशिला। याद रखना, वाराणसी, राजगृह, मिथिला और उज्जैन, यहाँ से लोग कहाँ पढ़ने आते थे? तक्षशिला में। मे बी यहाँ से क्वेश्चन बन गया तो। अब यहाँ पे अगली लाइन देखो, princess of Varanasi, Prasenjit the king of Kosala, the great grammarian Panini. याद रखो, वाराणसी की प्रिंसेस, प्रसेनजीत की प्रिंसेस, उसके साथ कौशल किंग, उसके साथ पाणिनि, ये सारे लोगों ने तक्षशिला यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की है। तो इनको हल्का सा ध्यान रखो, अगर इनके ऊपर से क्वेश्चन बन गया तो मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, पहले से मैं आपको क्लियर करके दे रहा हूँ, मे भी क्वेश्चन बन गया तो। वैसे भी हम चार ही क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, उसके अंदर हम अगर पूरी तरीके से तैयारी नहीं करें तो हमारा मार्क्स कैसे आएगा, इसीलिए मैं आपको बहुत बारीकी से क्वेश्चन कैसे बनेंगे वो करवा दे रहा हूँ। अब याद रखो, Chinese scholar Fa Yin visit Takshashila in the beginning of the fifth century. ये एफ ए वाले चाइनीज ट्रेवलर कहाँ पे आए थे? तक्षशिला में आए थे। इस तरीके से याद रखो, इनका नाम आपसे प्रोनाउंस होता है, मेरे से भी नहीं होता है, हो ना हो इससे कोई मतलब नहीं है, बट याद रखो एफ ए वाले चाइनीज ट्रेवलर तक्षशिला में आए थे। तो इतना जो इसके अंदर 15 पॉइंट है, आपको पूरे 15 पॉइंट नहीं लिखने हैं, आपको एक से लेके 10 पॉइंट लिखने हैं। बाकी ये जो मैंने पॉइंट लिखे हुए हैं, ये पॉइंट सिर्फ और सिर्फ कि क्वेश्चन इनके ऊपर से बन जाएगा, इसीलिए मेंशन किया हुआ है। आप एक से 10 पॉइंट लिखना, आपका आंसर पूरा हो जाएगा। अगली जो यूनिवर्सिटी है वो वाराणसी या फिर आप काशी यूनिवर्सिटी बोल सकते हो, इसको पढ़ते हैं। Varanasi was the centre of the Vedic religion. हमारे वैदिक रिलीजन का स्थल है ये Varanasi. Varanasi was famous as a pilgrimage place. आपको पता है वाराणसी सुनते ही आपके दिमाग में पूजा पाठ आती होगी, तो याद रखो कि जो वाराणसी है वो हमारे देश की पिलग्रिमेज प्लेस के अंदर आती है। It was also famous for its education centre. Pilgrimage place के साथ साथ पढ़ाई के लिए भी ये जगह फेमस थी या है। It was a famous religious centre for Aryan culture in Upanishad. Upanishad से हमको पता चलता है कि ये जो वाराणसी है ये आर्यंस के लिए काफी रिलीजियस प्लेस थी। किंग ऑफ वाराणसी क्या है? Ajatashatru was a great philosopher and supporter of education. सिर्फ इसके अंदर यही नाम याद रखना है, अजातशत्रु। ये कौन थे? वाराणसी के किंग थे। ये फिलोसोफर थे और एजुकेशन को सपोर्ट करते थे। अगर इनके नाम से कोई क्वेश्चन आया इस चैप्टर से तो आपको समझना है कि वाराणसी के बारे में लिखना है। अजातशत्रु किंग का नाम याद रखना। Adi Shankaracharya had move to Varanasi to present या propound his new principle of Vedanta. याद रखना यहाँ पे कौन आए थे? आदि शंकराचार्य। अगर आपको ये पूछ ले कि आदि शंकराचार्य कहाँ गए थे अपने नॉलेज को फैलाने के लिए, तो आपको याद रखना होगा वाराणसी या काशी यूनिवर्सिटी में गए थे। Lord Buddha choose Varanasi for preaching his religion. ये भी याद रख लेना कि लॉर्ड बुद्धा भी यहाँ पे आए थे। The majority of scholars families in Punjab had to migrate to Kashi. यहाँ से भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि पंजाब के बहुत सारे विद्वान माइग्रेट हुए थे काशी के अंदर, तो पंजाब की फैमिली कहाँ माइग्रेट हुई थी? काशी के अंदर। तो इससे तो याद रही जाएगा कि ये काशी वाला आंसर होगा। Many other princess came for education in Varanasi. तो इसके अंदर इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं था, इजीली ये अपना हो गया।
अब यहाँ पे लास्ट सवाल बचता है, यानी लास्ट यूनिवर्सिटी के बारे में हमको पढ़ना है। Give information about Vallabhi university, ये आसानी से पूछ लिया। Vallabhi University of Gujarat was a famous centre of education in the seventh century. ये भी इजीली नाम देके पूछ लिया तो पता चल रहा है। अब यहाँ पे देखना, the ancient city of Vallabhi which is presently known as Vallabhipur is located in Bhavnagar, Bhavnagar Gujarat. याद रखना, अगर आपको एक क्वेश्चन पूछे, बोला जाए कि आज की वल्लभी नगर के अंदर कौन सी यूनिवर्सिटी थी, तो आपको याद रखना होगा वल्लभी यूनिवर्सिटी। नगर कौन सा है? वल्लभी नगर। कहाँ पे है? भावनगर में। भावनगर कहाँ पे आता है? गुजरात में। ये इजीली कनेक्ट हो जाएगा वल्लभी और वल्लभीपुर, तो ये इजी था, बट याद रखना ऐसे भी क्वेश्चन बन जाएगा। Vallabhi was a very famous centre of education in the seventh century. ये आपको याद रखना है तो रखना, बाकी ये मैंने इसीलिए लिखा हुआ है क्योंकि इसके ऊपर से भी क्वेश्चन बन सकता है। This was an ancient university of Gujarat. ये एक प्राचीन यूनिवर्सिटी है गुजरात की। Vallabhi was centre of monks and saint of the Buddhist religion. याद रखना, बुद्धिस्ट रिलीजन के लिए कौन सी यूनिवर्सिटी सबसे फेमस थी? Vallabhi university. Buddhist scholar Srimati and Gunmati were the head of this university. यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि श्रीमती और गुणमती जी किस यूनिवर्सिटी के हेड थे, तो आपको पता होना चाहिए वल्लभी यूनिवर्सिटी के। Many scholar came and develop their principle here. बहुत सारे विद्वान यहाँ पे आए थे और अपने, आ, प्रिंसिपल्स को डेवलप कर रहे थे। Student came from the distance area for higher education. दूर दूर से लोग यहाँ पे पढ़ने आते थे। Knowledge, worship and its educational system made it famous all over the world. यहाँ पे जो नॉलेज मिलता था, यहाँ पे जो धार्मिक ज्ञान मिलता था, यहाँ पे जो एजुकेशन मिलता था, पूरे दुनिया में फेमस था। The ruler of Vallabhi belong to Maitraka dynasty. इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है मुझे कमेंट में बताना। ये याद रखने वाली चीज है। हाँ, कौन सी डायनेस्टी थी जो वल्लभी से बिलोंग करती थी? तो मैत्रक डायनेस्टी। क्या पता इसके ऊपर से सवाल बन जाए। Arabian attack, so the king was defeated and the university was close down. Arabians ने इस यूनिवर्सिटी के ऊपर अटैक किया और यहाँ के राजा हार गए और ये यूनिवर्सिटी बंद हो गई। The name of famous scholar were written on the gate. जो भी यहाँ पे बड़े-बड़े विद्वान थे जिनको हम स्कॉलर्स बोलते हैं, उनका नाम आज भी गेट के ऊपर लिखा हुआ है। It was an international university. ये एक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी थी। All branches of knowledge were taught here. सारे सब्जेक्ट यहाँ पे पढ़ाए जाते थे। The maintenance of the university was done through the charity given by the kings and landlord. जो भी जमींदार होते थे, जो भी राजा होते थे, उनकी चैरिटी से ये यूनिवर्सिटी चलता था। अब यहाँ पे एक लाइन है, याद रखो, चाइनीज ट्रेवलर आई संग, और कुछ इसमें याद रखने की जरूरत नहीं है। आई संग, कौन से चाइनीज ट्रेवलर? आई संग, वो आए थे वल्लभी के अंदर।
ह्यूंग संग आए थे नालंदा यूनिवर्सिटी में, एफ ए वाले आए थे लगभग तक्षशिला में, और आई वाले आए हैं वल्लभी यूनिवर्सिटी में। तो याद रखना इनके ऊपर से भी क्वेश्चन बन जाता है। तो यहाँ पे चारों यूनिवर्सिटी के बारे में मैंने आपको पढ़ा दिया। अभी भी कोई डिफिकल्टी आती है तो मुझे कमेंट करना, मैं और इजी तरीके से उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा।